कौन पाठ पढ़िये आली जो ग्यान बढ़े अग्यान नसे हो आतम का सम्मान जगा और अपने को कुछ शान दे, कुछ ध्यान दे, कुछ ग्यान ले, कुछ ठान ले कौन पाठ पढ़िये आली जो ग्यान बढ़े अग्यान नसे हो कान का पढ़िये आल钟, इसक ठान कारि हो जैसे जैसे गाउं मेन बढ़ा आता जा रहा है नई चीजे हैं तो कुछ लोग, गाउं सेहर की और चले जाते हैं और खास कर जब nौजमान लडके और लडकियां गाउं से शेहर में माबाप के जीवन में काफी अकेला पन रह जाता है बुड़ापे में उनके लिए समय काटना मुश्किल हो जाता है अब तो ये गाव सिर्फ बूलों का गाव होकर रह गया जवान बच्चे तो सब शेहरों को चले गए करें भी क्या किया तो कितने हाड लगाने पर मुश्किल से नाज पैदा होता है शेहर में तो धेरों काम है कितनी नौकरियां है ठीक कहती हो तुम अब जवान पंची तो पिंजडे में बन करके नहीं रखा जा सकता है उनके तो पंख है वे तो उड़ेंगे ही राम राम दद्दा राम राम भीया शेहर से चिप्ची आई है बेटी की होगी ना ना हमारी बहू पड़ी लिखी है चिठी पत्री वही लिखती है बेटे को काम से फुरसत कहां ले तू ही पढ़के सुना मेरा तो मोतियाविन इतना पग गया है कि पास की चीज कुछ नजर नहीं आती आ गंगा की है अरे इसमें तो पोता पोती की फोटो भी है दिखा दिखा तो ठेरो तो सही उतावले हुए जाते हो पहले मैं तो देख लूँ किता बड़ा हो गया है मुझे भी तो दिखा बुडिया हो गई पर तेरी मुझोरी की आदत गई नहीं अभी तक तेरे की आखे तो मेरी बिल्कुल जवाब दे गई है गंगा को लिखना के फोटू ज़रा बड़ा करा कर भेजे ताकि मेरी अंदी आखों को भी तो कुछ दीखे अब फोटू नहीं खुदी पोता पोती को देखोगे क्या मतलब बहु ने लिखा आये कि अगले महीने बेटा हमें लिवाने आ रहा है आपकी आँखों का अप्रेशन है तो यूँ खवर बढ़ के मत सुना सारी की सारी चिठी पढ़ शुरू से लेकर आखिर तक चल प्रण परमेश्वर के चरणों में प्रणाम प्रणाम के बाद आदर्निय बाबुजी और इजग की सेवा में प्रणाम सुवकार हो क्यों आप तो चिठी ठीक पढ़ रही हूं ना हाँ हाँ आगे चल हम सब यहां राजी खुशी से हैं भगवान से प्रातना है कि आप सब आपके बेटे ने बाबुजी के आँख के आप्रेशन की बाबत डॉक्टर से बात कर ली है अगले महीने चुटी लेके आपको लिवाने आएंगे क्या मैं सब कुछ दुबारा से देख सकूँगा क्यों नहीं अपनी पंत जी को नहीं देखा चस्मा लगा के बड़ी बड़ी आँखों से सारा अगबार बाच लेते हैं खेर आगे सुनू अपनी बिटिया ने लिखा है कि दादी से कह दो आएंगी तो मेरी गुडिया का लेहंगा सिलना पड़ेगा कैसी कैसी बाते करने लगी है अच्छा अगे चल मेरे बारे में कुछ लिखा है नहीं क्यों नहीं लिखा है लिखा है कि आपका पोता कहता है शहर आते हुए जबरी कुतिया का एक बच्चा उसके लिए ले आवे अच्छा तो अब तक याद है उसे जबरी की क्यों नहीं मैंने पिछली चिठ्ठी में ही लिखा था कि जबरी ने बच्चा दिया है दो साल हो गए सब को देखे हुए पर हर पंद्रवे दिन चिठी से तो ख़बर मिल जाती है ऐसा लगता है कि छान भर को सब से मिल लिये हो ठीक कहती है तू बहू पीछे पढ़ के तुझे बड़ों के स्कूल क्या कहते है प्राण शिक्षा केंद्र मिले गई थी उसी का फल है कि बच्चे दूर होते हुए भी दूर में लगते हैं कहां चली और पढ़ो ना पूरी चिठी तो पढ़ लिए अब क्या पढ़ू अच्छा आ तो दुबारा से पढ़ो पहले चुला जला लूँ दाल चरहा दूँ फिर दुबारा चिठी भी पढ़ूँगी फोटो भी देखते हुए पर ये अकेला पन भी दूर हो सकता है अगर थोड़ी बहुत पढ़ने लिखने की जानकारी हो तो शहर में रहने वाले बच्चों की चिठी से ही ख्रणभर मात्र को ये लगता है कि वो आप ही के सामने खड़े हैं आप ही से बाते कर रहे हैं और आप उनसे नजदी की सी महस करने लगते हैं आज कल गाव में जो कुछ-कुछ बदलाव आरा है उससे गाव वालों को कुछ सहुलितें कुछ सुभधायें कुछ फायदे भी मिले हैं जैसे आप लोगों के गाव में ये जो निर्धुम चूला है जिससे की धुआ कम होता है ऐसे चूले आप लोगों के ऐसे रहरों में कुछ-کुछ के लगे हैं aujourd' USSR लगे侏 हैं तो य ढुण जा सब्सक्स बाना लेते हैं साथ है जब रोटी बना बनाते हैं जाथ जब रोटी बनाती हैं though आप ये फायदा हो, अब ढून नहीं लगा आःख, डूम्हा उपर अगाता हो जाता हो यहां लख्णि कहां से लाते हैं ? जंगल से चूले से और दूसरे चूले में लख्णि कम लग्यान है ? प्रच चूले में लख्णि कम हुर्छ मेंदकτε ? इसमें दो काम हो ज्या ह chang left ? यह नयूरी में लख़़ हैं और इन चूलों को बनाने का सभी सामान गाउं में ही मिल जाता है फिरोजाबाद उत्तरप्रदेश के सहारंग पुर्जिले का एक छोटा सा गाउं है इस गाउं के रहने वाले अधिकांश हरिजन और भूमिहीन है ये जमिदारों के खेतों पर खेती का काम करते हैं और यही एक मात्र इनके रोजगार का साधन है किन्तों यहां काम उन्हें साल में दो यद तीन महीने से अधिक नहीं मिल पाता इसी कारण इनकी आर्थिक स्थिति बहुत गिरी हुई है इनके इन आर्थिक हालात को देखते हुए दिशा नाम की एक सामजिक संस्था ने सरकार की मदद से यहां की महिलाओं के विकास के लिए एक आर्थिक कारिक्रम लिया इस ट्राइसन योजना के अंतरगत इस गां की रहने वाली पंद्रा हरिजन और पिछडी मुस्लिम मौरतों को चार महिने की सिलाई और कटाई की ट्रेनिंग दिए सबसे पहले रोजगार वाली जो समझ से थी वो सामने आई जैसे कि भूमी हिन जो खेतियर मजदूर हैं वो दूसरे के खेतों पर काम करते हैं तो खास्तोर से महिलाओं के लिए पुर्षों के लिए जो वेजज हैं याने मजदूरी वो अलग-अलग हैं तो महिलाओं में इस बात का बड़ा रोज था कि हमारे भी मजदूरी पुर्षों के बराबर होनी चाहिए तो यह सब बातों को देखते हुए उन लोगों ने यह सबसे पहले जरूरत महसूस की कि हमको पहले आर्थिक रूप से स्वतंत्र होना चाहिए अपने पेरों पर खाड़ा होना चाहिए प्राइसम की ट्रेनिंग हमने जनवरी थरवरी से सुरू की थी फरवरी एटी थी में चार महीने की थी लेकिन इसमे किस चीज की ट्रेनिंग दी गई सिलाई के लिए यह जो ओरते हैं सीखने लगी यह एक दम इस गाव में नय काम की गाव वालों ने क्या कहीं इसके बारे में मारत तबाज अबाज आसा लाए ठेलियो फिरें के बिच्छे अक मारा गर पक्वावगी क्या मारे आमल अलाम कर वाओगी अजी बहु सुना दा लोका खना मसीन का मादमा अशीन कर आवगी शुना माल जबिये काव सी खन्हें तो अपको कैसा लिगा हम औरreci हमाऊ कर लगागा हृण फरियो खराब लगई अर दोबारे अविबाती है, हमें यह अंदाइत है कोछ शीखने सकती है तो आपने शुरू में इसको खुब डाइट दपड किया? हाँ जी मारा वारा भी? मारा भी है, जी हाँ तो वो क्या बोले? वो बोले जी हम सिख नहीं, जरूर सिख है जब आपके घरवाली ये सिलाई वगरा काम सीखने गई तो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा जी अच्छा लगा? क्यों अच्छा लगा? अच्छा लगा, मुदल्ब मारी तरक्य हुए, हम अच्छा काम मिला पर क्या इंकी ट्राइसन की ट्रेनिंग खतम होने के साथ इंको बैंक से करजा मिल गया? नहीं, बहुत जारे संगर्सों से गुजरना पड़ा हम लोगों को और जब लोगों ने ट्रेनिंग खतम कर दी तो उसके बात इंके दिमाग में आए कि काप हमें मशिन मिले लेकिन हमारी जद्दो जारी थी, लग बग साथ आठ मैने इसमें लगे बैंक में जब आप गए तो आपको क्या परिशानी हुई? आपको क्या परिशानी हुई आपको क्या परिशानी हुई? अंदर रात के भार पजायते? किसी ने रोट्टी काई किसी ने रोट्टी निदे अपना पेल लाना के काड़ी कहां तो देंगे करजा क्यों आनका धरिया मुसीन ना तो उस दिन जब बैंक मेंगर निगा कि आज काम नहीं होगा तो और तो यह काहा किसाब हम आटतास ओरते हमारे साथ बच्चे भी हैं और ह अज घरनी जाएंगे हम तो यहीं बैंक में रहेंगे आप खाना किलाई हमें और हम तो यहीं सोगें घरनी जाएंगे तब तर तक तो इससे वहां अपने आप परफॉर्में पेलर को दिये हाथ से बनाए वो सब कुछ चैक वैग काटा अजिए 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 अजिए अच्छadsag लिया णिए वो कपड़ा कुछ वैसे अख्द्धशी लिया अजिए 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 अच्छछध अजिक उल्गान के बच्चारा आप पारहे हैं अ है काम नेने मिटाज लग दी अगर काम नेने पर अच्छा जी जो आप सिलाई सीखने जाती हो वहां और भी ओरते हैं हाज तो एक जब सब साथ मिलके बैठते हो तो कैसा लगता है बहुत अच्छा लगता है जी लगता है जी लगता है आप ने जब सिलाई के लिए सीखने की कोश बाग करी तो आपके आग्मीन क्या कहना था इनका तो कुछ भी कहना हैं था उनने क्या भारी भारी था हम थी जीमन अपने घर में तंग थे हमने अपने दिक्कत के लिए लिए कि मसील माका कुछ हमने नफाव जागा हमने अनु का मित सब्सक्राइब करें आपके दीक्ति हमने बरकेशों को कॉछ दौकर मिले करें जो यहां की जो पीट है जिन में विकली मार्केट हम जिनको कह सकते हैं उनमें कुछ बने बनाए तयार कपड़े आते हैं जिसको साहरनपुर के बड़े ब्यापारी लेके आते हैं और यहां के गाउं में खास्तोर से जो औरतों के सलवार कमीज होती है वो यहां पीठ में बिटने को आती है तो हमने जो पीठ में यहाँ पर ब्यापारी आते हैं कपड़ा बेचने के लिए उन में से कुछ को कंटक्ट किया पीठ में जब आप कपड़ा सिल्के भेजते थे तो आपको कितनी आमद नी होती थी आपको लगता है कि उनका हाथ पूरी तरह साफ हो गया या उनको आगे के और ट्रेनिंग के जरुवत पड़ी टिंगन का हाथ साफ नी था तो उन्हीं की तरफ से सवाला है कि भेंजी कुछ ऐसा कुछ काम करो जिससे हम थोड़ा कटिंग भी आए तो उसी गाउं का एक दरजी क्योंकि इती दूर से वहाँ को जाकर अगर प्रेक्टिकल नी था उ को उस गाउं में रहता था उसने का कि ठीक है मैं के साथ कर्टिंग करूगा अच्छा मासर जी आप से थोड़ी बात कर सकते हैं यह जो बहने हैं सुलाई सीख रही हैं इनको आप कब से सिखाने लगें मुझे करीब हूं तीन साड़ थीन में नीग तरने दीजी अब यह में और नए करें यह अगॉवका साथ काम एषी सकते हैं अपने आप से काट भी सकते हैं एखार प्रक बश्क आप सक्षड कर दीया है तो यह मत किसिटीत गें ठोड़ी तोड़ी गई है जिशारी देदेंगे अब तो हम भी अन्पसारा लगा मुझे जब अम अन्दाज बढ़ गया कोछ चीख सेखें अम भी देंगे अगर इनको काम पूरा मिलने लगे तो क्या ये घर में बैठके इतनी सिलाई करके इसका करजा चुका सकेंगे फिरोजाबाद की ओरतों के मन में उमंग है और अधिक सीखने की उनकी सफलता की पहली मंजिल यही है कि घरवाले आज उनके इस काम में उनका साथ दे रहे हैं तो वह अच्छी तरह जानती हैं कि साथ मिलकर ही वो ये लंबा रास्ता पैकर पाएंगे यह तो मन्जिल की और बरतावा पहला कदम है पान पाठ पढ़ी है आली जो ग्यान पढ़े अग्यान नसे हो पान पाठ पढ़ी है आली जो ग्यान पढ़े अग्यान नसे हो पान पाठ पढ़ी है आली जो ग्यान पढ़े अग्यान नसे हो